दोस्तों, आज हम लोग प्रतिरोध का यह पहला वीडियो अपलोड करने जा रहे हैं, है ना, जिसके बारे में हम लोग कुछ बेसिक प्रतिरोध के बारे में कुछ बेसिक हम लोग जानकारी हासिल करेंगे, है ना। प्रतिरोध को हम लोग इंग्लिश में कहते हैं रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस प्रतिरोध के इंग्लिश में क्या कहते हैं? रेजिस्टेंस। अब ध्यान रखना, प्रतिरोध आखिर है क्या? तो प्रतिरोध कहते हैं यह यह डीसी में डीसी में धारा के प्रवाह का विरोध विरोध करता है करता है। यह डीसी में धारा के प्रवाह का क्या करता है? विरोध करता है। यही जो है गुण इसका क्या है? प्रतिरोध है। प्रतिरोध को हम लोग आर से सूचित करते हैं। आर पर फॉर्मूला होता है रो एल बाई ए। इसका एसआई मात्रक होता है ओम। इसका एसआई मात्रक क्या होता है? ओम। जिसका सिंबल होता है सूचक, इस तरह से होता है सूचक। ओम का यह सिंबल है, सूचक है। अब इसमें देख लेंगे, आखिर यहाँ पर देखो थोड़ा सा, यह आर तो हम लोग जान रहे हैं कि प्रतिरोध है, लेकिन यह रो क्या है, या एल क्या है, या ए क्या है। तो ध्यान रखना, यह जो तुम हम लोग देख रहे हैं, यह रो जो है यह किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध है। क्या है? विशिष्ट प्रतिरोध, प्रतिरोध है, विशिष्ट प्रतिरोध। एल क्या है? तो एल चालक का, चालक का लंबाई है, चालक का लंबाई है। ये ए क्या है? तो ये जो हमारा है, यह चालक का, चालक का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है ए। अब देखो, जैसे कि हम लोग एक उदाहरण लेते हैं, मान लेते हैं कि यह कोई चालक है, मान लेते तांबा का तार है। चलिए यह ले लिए कि यह एक तांबा का तार है। यह क्या है? तांबा का तार हमने इस तरह से ले लिया, यह कोई तांबा का तार है।
अब इसका कुछ न कुछ लंबाई होगा, एल मान लेते हैं। यह जो देख रहे हैं हम लोग इसको, यह जो क्षेत्रफल है यही हम लोग का ए अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, जिसको ए लिखे। इसको क्या लिखे? ए लिखे। अब इसमें ध्यान रखना, इस मान लेते कि यदि ये तांबा का है तो तांबा का एक अलग से गुण होगा धारा को रोकने के लिए, जिसका विशिष्ट प्रतिरोध रो होगा। जितने भी तांबा का तार रहेगा उस सभी का पर जो विशिष्ट प्रतिरोध होगा वह रो होगा, सभी का विशिष्ट प्रतिरोध बराबर ही होगा। जैसे इसी को हम लोग क्या लिखे थे, तो आर बराबर यह हो गया रो एल बाई ए। अब विशिष्ट प्रतिरोध के बारे में हम लोग देखते हैं यहाँ पर थोड़ा सा कि यह तो आर बराबर हो गया रो एल बाई ए। अब विशिष्ट प्रतिरोध के बारे में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए थोड़ा सा गौर कीजिएगा कि विशिष्ट प्रतिरोध आखिर क्या है। तो विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध जो है, यह विशिष्ट प्रतिरोध ध्यान रखना, यह विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध क्या है? यह, यह किसी, यह किसी चालक का अपना, अपना गुण होता है। विशिष्ट प्रतिरोध जो किसी भी चालक का अपना एक गुण होता है। जैसे कि मान लेते हैं कि यहाँ पर हमने दो चालक लिए, दो हमने तार लिए, एक यह तार रहा लोहा का एफ ई और दूसरा तार इससे लंबा ले लिए यह इतना बड़ा, और इसका ये भी जो तार लिए हैं हम लोग लोहा का ही लिए हैं एफ ई। अब पूछता है कि दोनों का विशिष्ट प्रतिरोध क्या होगा, तो दोनों का विशिष्ट प्रतिरोध जो हमारा होगा वो क्या होगा, बराबर होगा। दोनों का विशिष्ट प्रतिरोध क्या होगा, बराबर होगा। दोनों का विशिष्ट प्रतिरोध क्या होगा, बराबर होगा। कभी कभी पूछता है कि यदि हम लोहा की दो तार ले लेते हैं तो उसका विशिष्ट प्रतिरोध का अनुपात क्या होगा, तो उसका दोनों का अनुपात क्या होगा, वन अनुपात वन। या फिर कहेगा, तो जैसे कि हम लोग क्वेश्चन बना लेते हैं कि मान लेते हैं कि तांबे के, तांबे के, तांबे के दो तार ए एवं बी है, जिसकी, जिसकी लंबाई, जिसकी, जिसकी लंबाई पाँच मीटर एवं एवं सौ मीटर है, पाँच मीटर एवं सौ मीटर है तो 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 दोनों तारों की विशिष्ट प्रतिरोध होगी। तो दोनों तारों की विशिष्ट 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 प्रतिरोध होगी। तो दोनों तारों के विशिष्ट प्रतिरोध कुछ नहीं पूछा है, विशिष्ट प्रतिरोध तो चाहे तो तार जितना लंबा रहे या जितना छोटा रहे, बस एक ही टाइप का होना चाहिए। तांबा का है तो दोनों तांबा का है, तो दोनों का पर दोनों तारों के विशिष्ट प्रतिरोध होगी, है ना। तो दोनों तारों के विशिष्ट प्रतिरोध क्या होगी, समान होगी। आंसर क्या हो जाएगा इसका, समान या बराबर होगी, समान होगी। यदि पूछता दोनों तारों का अनुपात हो, होगी तो क्या होगी, वन अनुपात वन, वन अनुपात वन। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब विशिष्ट प्रतिरोध मतलब कि रो, तो देखिए हम लोग आर बड़ा फॉर्मूला लिखे हैं, यहाँ गौर करना थोड़ा सा, आर बड़ा फॉर्मूला लिखे हैं रो एल बाई ए, यही हम रो बराबर लिखना चाहेंगे तो क्या हो जाएगा, आर गुने ए बाई एल। अब देखो आर क्या है, तो आर तो प्रतिरोध है, तो प्रतिरोध का मात्रक होता है हमारा ओम, प्रतिरोध का मात्रक ओम। ये क्षेत्रफल है तो क्षेत्रफल का मात्रक होता है मीटर स्क्वायर, और यह हमारा मीटर स्क्वायर, और यह हमारा लंबाई, लंबाई क्या है, यह एल जो है हमारा लंबाई है, तो इसका मात्रक होगा मीटर। अब देखो तो एक मीटर से एक मीटर यह कट जाएगा तब बच जाएगा हमारा ओम मीटर। मतलब विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है ओम मीटर। विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, ओम मीटर। इसको एकदम याद रखना है ना, पूछते रहता है एग्जाम में। विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होगा, ओम मीटर। अब हम लोग देख लेते हैं कि आखिर विशिष्ट प्रतिरोध किस किस पदार्थ पर निर्भर करेगा, कैसे कैसे निर्भर करता है। तो विशिष्ट प्रतिरोध, तो विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट, विशिष्ट प्रतिरोध, प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध ताप एवं, ताप एवं पदार्थ पर निर्भर करती है, पदार्थ पर निर्भर, निर्भर करती है, करती है। विशिष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर करती है, ताप एवं पदार्थ पर। ध्यान रखना, ताप एवं बस दो पर, मटेरियल एवं टेम्परेचर पर। विशिष्ट प्रतिरोध लंबाई, ध्यान रखना, विशिष्ट प्रतिरोध लंबाई क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करती है। इसको भी लिख लेना कि विशिष्ट प्रतिरोध हम लिख लेंगे, विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध प्रतिरोध लंबाई एवं क्षेत्रफल क्षेत्रफल पर निर्भर निर्भर नहीं करती है, नहीं करती है, नहीं करती है। देखिए विशिष्ट प्रतिरोध लंबाई एवं ध्यान रखना, विशिष्ट प्रतिरोध लंबाई एवं क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करती है। अब हम लोग देख लेते हैं प्रतिरोध के बारे में। प्रतिरोध ध्यान देना दोस्तों, प्रतिरोध छोटा सा चैप्टर ऐसा नहीं है कि हम लोग सिंपल में निकल जाएंगे, है ना। प्रतिरोध एक प्रकार का अपने आप में अच्छा चैप्टर है और अच्छा खासा चैप्टर है, क्योंकि हम प्रतिरोध को हम लोग दो तीन टाइप कर कर पढ़ेंगे, है ना। या सिंपल ZERO LEVEL से हम लोग यह प्रतिरोध पढ़ रहे हैं ना, ZERO LEVEL से चल रहे हैं, फिर हम लोग थोड़ा सा और आगे थोड़ा सा लेवल बढ़ाएंगे, फिर आगे बढ़ेंगे तो उससे भी थोड़ा सा और आगे थोड़ा सा लेवल बढ़ाएंगे, तो एकदम एक तरह से बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी प्रतिरोध के बारे में। तो प्रतिरोध ध्यान रखना, यहाँ से हम लोग देख लेते हैं प्रतिरोध। तो ध्यान में रखना, जब किसी चालक को, कभी कभी क्वेश्चन पूछते रहता है कि जब, जब किसी चालक को, जब किसी चालक को, ध्यान रखना, जब किसी चालक को खींचकर, खींच कर एन गुना कर दिया जाता है, एन गुना, एन गुना कर दिया जाता है, जाता है, तो नया प्रतिरोध क्या होगा, तो नया प्रतिरोध क्या होगा, क्या होगा। इस तरह से क्वेश्चन पूछता है। मतलब खींचकर एन गुना करने का मतलब कि जब कोई तार है उसको खींचकर चार गुना कर दिया, पांच गुना कर दिया, छह गुना कर दिया, तो नया प्रतिरोध में क्या परिवर्तन होगा, किस तरह से बदलेगा, उसके बारे में कह रहे हैं। तो देखो जो नया प्रतिरोध होगा आर न्यू, मतलब कि न्यू रेजिस्टेंस बराबर हो जाएगा हमारा, जब खींचे, ध्यान रखना क्या क्या है, खींचा है, तो जब खींच के एन गुना करा है तो एन स्क्वायर आर जो ये ओल्ड प्रतिरोध होगा, एन स्क्वायर आर ओल्ड प्रतिरोध। जैसे कि हम लोग देख ले, जैसे कि एक आध एग्जाम्पल पर देख लेते हैं। मान लेते हैं कि यदि, यदि किसी, यदि किसी तार का प्रतिरोध, यदि किसी तार का प्रतिरोध प्रतिरोध, यदि किसी तार का प्रतिरोध चार ओम है, कितना ओम है? यदि किसी तार, तार का प्रतिरोध चार ओम है, चार ओम है, इसे इसे खींचकर खींचकर पाँच गुना पाँच गुना कर दिया जाता है, खींचकर पाँच गुना कर दिया, पाँच गुना कर दिया कर दिया जाता है, पाँच गुना कर दिया जाता है जाता है तो तो नया प्रतिरोध क्या होगा? तो नया प्रतिरोध तो नया प्रतिरोध क्या होगा? क्या होगा? तो बस कुछ नहीं करना है, खींच करके गुना कर दिया पाँच गुना। ध्यान अभी बताएँ, न्यू प्रतिरोध बराबर आर न्यू बराबर फॉर्मूला एन के स्क्वायर आर ओल्ड. अब ध्यान दो तो एन के स्क्वायर, एन कितना है? गुना, कितना गुना किया? पाँच गुना, तो पाँच के स्क्वायर, अब आर ओल्ड मतलब पुराना प्रतिरोध, पुराना प्रतिरोध कितना है उतार का? चार है, तो गुना चार, सॉरी गुना चार, गुना कितना हो गया? चार, तो कितना हो गया? पच्चीस गुने चार, मतलब कि सौ ओम। तो नया पर, नया प्रतिरोध क्या होगा हमारा? सौ ओम। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए दोस्तों, है ना। नया प्रतिरोध क्या हो जाएगा हमारा? सौ ओम। अब इसी में पूछ लेता कि बताइए कि नया प्रतिरोध कितना गुना हो जाएगा, पूछ लेता कि नया प्रतिरोध कितना, नया प्रतिरोध कितना गुना हो जाएगा, नया प्रतिरोध कितना गुना हो जाएगा। तो आप ही लोग बताइए कितना गुना हो जाएगा। तो बताओ पहले कितना था? चार था, अब हो गया कितना? सौ, मतलब कि कितना गुना हो जाएगा जी? पच्चीस गुना, पच्चीस गुना। जैसे कि इस एग्जाम्पल पे समझ लो, मान लेते हैं कि यह एक चालक तार था, यह जिसका प्रतिरोध कितना था? चार ओम था, जिसका प्रतिरोध कितना था? चार ओम। इस तार को खींचा, खींच करके इस तार को यहाँ से एकदम इस तरह से इतना बड़ा कर दिया, खींच करके इतना बड़ा कर दिया, मतलब कि एक यदि इकाई इसका लंबाई था तो यह पाँच गुना लंबाई बढ़ा दिया लंबाई। तो यही पूछा कि अब इसका प्रतिरोध क्या होगा, नया प्रतिरोध। तो इसी को हम लोग क्या निकालें, तो इसी का प्रतिरोध कितना गया? सौ। इसी का कितना प्रतिरोध आ गया? सौ, है ना। और इसका पूछा है कितना गुना प्रतिरोध बढ़ गया, तो पच्चीस गुना बढ़ गया। कितना गुना बढ़ गया? पच्चीस गुना प्रतिरोध बढ़ गया, क्योंकि पहले चार था, पच्चीस था ना, पच्चीस चौका सौ। तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब यह तो जब खींचा तो कभी कभी पूछ जाता है कि बिना खींचे हुए, बिना खींचे मतलब कि ऐसे ध्यान रखना कि यदि, यदि किसी, यदि किसी चालक की लंबाई लंबाई एन गुना कर दिया जाए, एन गुना कर दिया जाए, एन गुना कर दिया जाए मतलब कि बिना खींचे हुए कर दिया जाए तो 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 नया प्रतिरोध क्या होगा, तो नया प्रतिरोध, तो नया प्रतिरोध क्या होगा, तो कुछ नहीं क्या होगा, तो कुछ नहीं करना है, नया प्रतिरोध यह अब खींचा नहीं, बिना खींचे हुए कह रहा है, तो बिना खींचे हुए आर न्यू बराबर फार्मूला बस कुछ नहीं, एन गुना आर ओल्ड, आर ओल्ड। जैसे किसी इसी को कहते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल पर देख लेते हैं, एग्जाम्पल पर देख लेते हैं कि यदि यदि किसी तार की प्रतिरोध प्रति यदि किसी तार की प्रतिरोध चलो चार ओम है, कितना ओम है, चार ओम है, पाँच ओम है, सॉरी, यदि किसी तार का प्रतिरोध कितना है, पाँच ओम है, तो पाँच ओम है, और इसे और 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 इसकी लंबाई और इसकी लंबाई को चार गुना कर दिया गया है, चार गुना चार गुना कर दिया गया है, कर दिया गया। हम्म तो नया प्रतिरोध क्या होगा, तो नया तो नया प्रतिरोध, तो नया प्रतिरोध, तो नया प्रतिरोध क्या होगा, तो नया प्रतिरोध तो कुछ नहीं, बस इस तरह से रहेगा। तो आर न्यू बराबर, आर न्यू बराबर एन गुने, ध्यान रखना, एन गुने आर ओल्ड हम लोग बताए हैं, तो बस कितना है, तो बस कि, बताओ कितना है, चार गुना, तो चार गुना पुराना वाला प्रतिरोध कितना है, पाँच, तो पंचों का बीस, पंचों का कितना बीस, ध्यान रखना पंचों का कितना बीस ओम बढ़ गया, क्योंकि बस कुछ नहीं खींचा नहीं है, बस खाली लंबाई। जिस कहने का मतलब यह है, यदि जिसके उदाहरण में समझ लो यह कोई चालक है, यह कोई चालक है जिसका प्रतिरोध कितना है, पाँच ओम है। अब इसको क्या कर दिया कि बाहर से ला करके कुछ और चालक इसमें इस तरह से जोड़ दिया, बाहर से ला करके इस तरह से जोड़ दिया तो लंबाई बढ़ गया। तो यही कहा कि अब लंबाई को कितना गुना कर दिया, यह कर दिया चार गुना, तब इसी का प्रतिरोध कितना हो गया, बीस ओम। मतलब क्यों, जैसे समझ लो अभी बताए हैं कि आर बराबर फॉर्मूला होता है रो एल बाई ए। अब यहाँ से कभी पूछ लेता है कि प्रतिरोध किस किस पर निर्भर करता है, तो ध्यान रखना कि प्रतिरोध प्रतिरोध ताप कौमा लंबाई लंबाई कौमा तथा तथा क्षेत्रफल क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। मतलब यहाँ से ध्यान देना, अगर यह विशिष्ट प्रतिरोध पर भी निर्भर करता है, विशिष्ट प्रतिरोध को हटा दें तो आर समानुपाती एल बाई ए, मतलब यदि आर समानुपाती एल और दूसरी बात आर व्युत्क्रमानुपाती वन बाई ए, मतलब यहाँ से क्या हुआ कि यदि लंबाई बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा, जिससे धारा का मान घट जाएगा। लंबाई घटाएंगे तो प्रतिरोध का हो जाएगा, घट जाएगा, जिससे धारा का मान बढ़ जाएगा। यहाँ ध्यान देना, यदि क्षेत्रफल बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध घट जाएगा, क्षेत्रफल बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध क्या होगा, क्षेत्रफल बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध घट जाएगा, जिससे धारा का मान बढ़ जाएगा। यदि क्षेत्रफल घटा दें तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा, जिससे धारा का मान घट जाएगा। तो ध्यान रखना कि प्रतिरोध बढ़ता है, प्रतिरोध पहले भी बताए होंगे कि प्रतिरोध बढ़ता है, बढ़ता है तो, तो धारा का मान, धारा का मान घटता है, घटता, धारा का मान क्या होता है, घटता है। एकदम इसको थोड़ा सा गौर से कर ध्यान में रखना कि यदि लंबाई बढ़ेगी, देखिए समानुपाती में क्या होता है कि लंबाई बढ़ेगा तो प्रतिरोध भी बढ़ जाएगा, तो बस लंबाई बढ़ेगा तो प्रतिरोध बढ़ेगा, जब प्रतिरोध बढ़ गया तो धारा घट जाएगा। लंबाई को कम करेंगे, लंबाई को कम करेंगे तो प्रतिरोध भी क्या हो जाएगा, कम जाएगा। लंबाई को कम करेंगे तो प्रतिरोध भी कम जाएगा, जिससे धारा बढ़ जाएगा। यहाँ ध्यान दो, क्षेत्रफल को बढ़ाएंगे, क्षेत्रफल बढ़ेगा तो प्रतिरोध घटेगा, क्षेत्रफल बढ़ेगा, ध्यान रखना, क्षेत्रफल बढ़ेगा तो प्रतिरोध घटेगा, प्रतिरोध का होगा घटेगा। देखो ये जो मोटा वाला, ये डार्क वाला जो ज़्यादा दिख रहा है वो सिंबल इस तरह से है। जब क्षेत्रफल बढ़ेगा तो प्रतिरोध घटेगा, जिससे धारा का मान बढ़ेगा। यहाँ देखना, जब लंबाई बढ़ेगा, लंबाई, लंबाई बढ़ेगा तो हमारा प्रतिरोध भी क्या हो जाएगा, बढ़ेगा, प्रतिरोध भी बढ़ेगा, तो जिससे धारा का मान क्या होगा, घट जाएगा। तो वही लिखे, प्रतिरोध बढ़ता है तो धारा का मान घटता है। तो कब कौन कंडीशन हो जाए, हो रहा है, तो यहाँ से तुम लोग का क्लियर हो जाना चाहिए, है ना। तो इस तरह से प्रतिरोध का और हम लोग आगे वीडियो अपलोड करेंगे, है ना, देखेंगे बहुत अच्छी तरह से, है ना, वर्ण कोड का, है ना, जिसको क्या बोलते हैं, कलर कोड का हम लोग प्रतिरोध फिर से, है ना, समांतर श्रेणी सब प्रतिरोध को हम लोग बारी बारी से देखेंगे।